Cognition in cultural practices, यानी नॉलेज गेन करना जो है हमारी मुख्तलिफ जो कल्चर के अंदर रस्में, रिवाज और प्रैक्टिसेस हैं, उनके अंदर Cognition किस तरह काम करती है। जो कल्चरली ऑर्गेनाइज्ड एक्सपीरियंस है ना, जो इसी कल्चर में मिलजुल के एक हमारा इज्तमाही तजर्बा बना है, ये कल्चरल practices होती हैं। अच्छा, अब ट्वीडर उसके कोलीग्स ने 1998 में ये आइडिया दिया था कि यूनिवर्सल कॉग्निटिव करेक्टरिस्टिक्स जो कि तमाम इंसानों में होती हैं, जैसे बोल लेना, इशारे कर लेना, ये सब कर सकते हैं, लेकिन इनका जो मतलब है, इनका जो ख़ास कैरेक्टर है, इनके अंदर जो सब्सटेंस है, यानी है क्या कंटेंट उसमें, इसकी डेफिनेशन और इसकी जो मोटिवेशनल फोर्स है, हम क्यों कर रहे हैं, जब हम इसको कल्चर की रोशनी में समझते हैं तो ये कल्चर के अंदर जाके कुछ और बन जाता है। तो एक्चुअली किसी कल्चर के अंदर क्या प्रैक्टिस हो रही है, कोई एक्टिविटी जो है उनकी ज़िंदगी में कैसे हो रही है और उनकी ज़िंदगी गुजारने का तरीका क्या है, इसके अंदर हमारे बहुत से कॉग्निटिव करेक्टरिस्टिक्स यानी नॉलेज को एक दूसरे तक पहुंचाने के जो तरीके हैं वो हमारे कल्चर के अंदर से हम सीखते हैं, जो कि तमाम इंसानों को एक नस्ल के तौर पे आती हैं, लेकिन मतलब उनका क्या है ये वहाँ पे आता है जब आप कल्चर के अंदर रख के उसको देखते हैं। अब सोशल ग्रुप्स के अंदर जो कल्चरली ऑर्गेनाइज्ड practices हैं वो काफ़ी फ़र्क होती हैं, तो इसलिए ये स्टडी करने की हमें बहुत ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी देती हैं कि हम Cognition और कल्चर के बीच में जो रिश्ता है उसको समझें। निस्बत और मसूदा ने ये बहस की थी कि अटेंशन में, परसेप्शन में और Cognition में जो फ़र्क है वो हमारे जो माशरती स्ट्रक्चर हैं और जो हमारी सोशल practices हैं उनकी वजह से होते हैं। ठीक है, तो सर्पल ने बहुत पहले स्टडी की थी स्कॉटलैंड में, और उस वक़्त वो ज़ैम्बिया में काम कर रहा था, साउदर्न अफ्रीका में। तो उसको ये लगा कि जो कुछ किताबों में लिखा हुआ है कि जो लोग पढ़े लिखे नहीं होते उनकी एबिलिटी कम होती है, वो ऑब्जेक्ट्स को, चीज़ों को डिस्क्राइब नहीं कर पाते या उसको रिप्रेजेंट नहीं कर पाते या समझा नहीं पाते, वो इसलिए है क्योंकि उनकी परसेप्चुअल एबिलिटी डेवलप नहीं हुई होती। उसने फिर स्टडी की तो उसने कहा कि क्या ये परसेप्चुअल एबिलिटी का फ़र्क है कि उनमें एबिलिटी नहीं है चीज़ें परसीव करने की जो पढ़े लिखे नहीं हैं।
तो होता ये कि हर कल्चर एक ख़ास तरह से चीज़ों को बयान करने या समझाने के लिए आपको तैयार कर देता है। मैंने अपने ही मुल्क में, अपने ही शहर में, अपने ही इलाके में ये फ़र्क देखा है कि कुछ लोगों को चीज़ें ऑर्गेनाइज़ करनी नहीं आती, क्योंकि हम जब बड़े हो रहे होती हैं तो चीज़ों को तरतीब से लिखना, छोटी किताब उससे बड़ी किताब उससे बड़ी किताब, तय करके उनको पाइल्स में रखना, ठीक है, अलमारी में ऑब्जेक्ट्स को ऑर्गेनाइज करना, मसलन किचन की अलमारी में, ये जो कैटेगरी है और ये जो Cognition है, ये उन लोगों में जो कि वर्बल भी हैं लेकिन उनका उनके घर के कल्चर में इस चीज़ को किया नहीं गया, तो उन्होंने वो नॉलेज नहीं गेन किया। तो जिन कल्चर्स में कुछ चीज़ें ना की जाती हों उसकी लर्निंग नहीं आती। तो उसने ये टेस्ट किया कि उनकी एबिलिटी की वजह से या उनके कल्चर में ना होने की वजह से, ठीक। तो उसने परसेप्चुअल टास्क दी, उसमें बच्चों को ये कहा गया था कि ये हाथ है, ये ऐसे है, या ऐसे है, या ऐसे है, या ऐसे है, इसको आपने कॉपी करना है, ठीक। अच्छा, ये एक्सपेरिमेंटर ऐसे करता था और बच्चा उसको कॉपी करता था। उसके बाद उनको कहा कि ये फिगर बने हुए हैं, इनको कॉपी करें, टू डायमेंशनल फिगर है, ठीक है। और फिर टू डायमेंशनल फिगर थे, उसके ऊपर उसने वायर्स ही लगा दी थी। और चौथा टेस्ट था कि थ्री डायमेंशनल फिगर है, जैसे कप है, उसको आप मिट्टी से बनाएं। ये सब परसेप्शन मांगती हैं ये सारी चीज़ें, कॉपी करना, चीज़ों को समझना, बनाना। उसकी ऑब्जर्वेशन से उसने ये समझा कि कल्चरल डिफरेंसेस हैं, किस हद तक बच्चे घर में ये करते हैं और उसकी वजह से वो इस टेस्ट पे कम या बेहतर परफॉर्म करेंगे, नकल उतार लेंगे, हाथ उस तरह कर लेंगे, कोई फिगर जो है उसको बना लेंगे आ, या पहचान लेंगे। इसलिए उनका कल्चर उनको उसके लिए तैयार कर रहा है, ये नहीं कि बतौर बच्चे के उनके अंदर वो एबिलिटी नहीं। दोनों ग्रुप में उन्होंने मॉडलिंग, क्ले मॉडलिंग एक्सपीरियंस की हुई थी, यानी वो मिट्टी से या क्ले से चीज़ बनाते थे, तो कोई डिफरेंस नहीं आया दोनों कल्चर्स का। लेकिन डिफरेंस पेन और पेपर के यूज़ में आया जब उन्होंने किसी ऑब्जेक्ट को ड्रॉ करना था, क्योंकि जिस कल्चर में ड्रॉ करने का ऑब्जेक्ट नहीं कोई रिवाज नहीं सीखा हुआ, आप ये अपने यहाँ के अन कम एजुकेटेड या नॉन एजुकेटेड जो ग्रुप है उनके बच्चों में और अपने बच्चों में करके देख लेंगे तजर्बा, और आपको पता चलेगा कि उन्होंने अगर ये नहीं किया तो ये नहीं कि एबिलिटी नहीं है, इसलिए कि कल्चर ने वो एक्सपीरियंस नहीं दिया। तो इसमें स्कॉटिश और ज़ैम्बियन चिल्ड्रन में जो है एक फ़र्क आया।
सो, ये है कल्चर का आपकी Cognition, आपकी कल्चरल practices का। क्या बच्चे लिखते हैं, क्या बच्चे चीज़ें बनाते हैं, क्या वो तागे सुई में डालते हैं, तो अगर उनको वो नहीं कर पा रहे तो इसलिए उनके कल्चर में वो प्रैक्टिस नहीं है। कल्चरल प्रैक्टिस आपके कॉग्निटिव प्रोसेसेस से बहुत इंट्रिकेटली रिलेटेड है और इसको हम इन स्टडी के ज़रिए जो किया गया उसने ये साबित किया कि फ़र्क कॉग्निटिव एबिलिटी का नहीं है, फ़र्क कल्चरल प्रैक्टिस का है जिसकी वजह से किसी ने वो सीखा नहीं।